आज हम बनाएंगे aloo methi ki sabji, लेकिन मेन चीज़ जिसका ध्यान रखना पड़ता है वो होता है मेथी की कड़वाहट को कैसे दूर करें। आज मैं आपको एक ऐसा मेथड बताऊंगी जिसमें aloo methi ki sabji में बिल्कुल कड़वाहट नहीं आएगी और टेस्ट डबल हो जाएगा। आप इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो यूज़फुल लगे तो लाइक का बटन दबाएं और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हेलो फ्रेंड्स, मैं Malika Khurana healthy recipe home में आपका स्वागत करती हूँ। हमने ये एक बंच फ्रेश मेथी का लिया है। इसका ये मोटा वाला डंठल हम हटा देंगे और इसके पत्ते तोड़ देंगे। ये जो छोटे-छोटे सॉफ्ट डंठल हैं इसे रहने देंगे। डंठल हटा दिए हैं और मेथी के पत्ते अलग कर दिए हैं। अब इसे बारीक काट लेंगे। सर्दियों में मेथी जरूर खानी चाहिए क्योंकि मेथी में बहुत सारे प्रोटीन, विटामिन, मिनरल, फाइबर होते हैं। अब हम मेथी को वॉश कर लेते हैं। आप चाहें तो मेथी को काटने से पहले ही वॉश कर सकते हैं। मेथी को दो से तीन मिनट पानी में डिप छोड़ देंगे, जिससे कि मेथी में जो मिट्टी होगी वो बैठ जाएगी। पानी के ऊपर वाली जो मेथी है उसे हम उठा के टोकरी में डाल देंगे। ये ध्यान रखना है कि हाथ नीचे तक ना जाए। ये बाकी पानी को हम सीव कर देते हैं और जो लास्ट में पानी बच जाएगा इसे डिस्कार्ड कर देंगे, फेंक देंगे। इसमें मिट्टी बहुत ज़्यादा होती है। छन्नी में जो मेथी है इसे फिर से वॉश कर देंगे और बाकी मेथी में ऐड कर देंगे। मेथी को हम इसी प्रोसेस से दो से तीन बार वॉश करेंगे। हमने चार मीडियम साइज के आलू लिए हैं जिसे कि हमने छील लिया है और वॉश कर लिया है। इसे कट करेंगे और फिर से वॉश करेंगे। एक कढ़ाई लेंगे और उसमें मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, लेकिन aloo methi ki sabji mustard oil में ज़्यादा टेस्टी बनती है। अब हम आलू को फ्राई कर लेते हैं। आलू फ्राई करने से सब्जी का टेस्ट डबल हो जाता है। फ्लेम फुल रखेंगे। आलू फ्राई हो गए हैं तो इसे निकाल लेते हैं। हमने आलू का कलर चेंज नहीं करना है। अब हम ये सारा तेल निकाल लेते हैं। तीन टमाटर और हरी मिर्च को ब्लेंडर में काट लेंगे और इसकी प्यूरी बना लेंगे। सारा ऑयल निकाल दिया है और ये देखिए थोड़े से ऑयल में हम वन टीस्पून जीरा डालेंगे। जीरा जब रोस्ट हो जाता है तो ये अपना फ्लेवर देता है, उससे सब्जी का टेस्ट बढ़ जाता है। इसमें हम टमाटर डाल देते हैं जिसको कि अभी हमने पीसा है और साथ में one and half teaspoon salt, three four teaspoon लाल मिर्च, थ्री फोर्थ टीस्पून गरम मसाला और थ्री फोर टीस्पून ही हम रोस्टेड जीरा पाउडर ले रहे हैं।
इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और रोस्ट करेंगे। हम aloo methi में अनियन, जिंजर, गार्लिक कुछ नहीं डालेंगे। इसके बिना भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं और स्पाइसेस भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तड़का रोस्ट हो गया है। अब इसमें हम आलू डालेंगे जिसको कि हमने फ्राई किया है और मिक्स करेंगे। आप यदि आलू को फ्राई करना नहीं चाहते तो आप इसमें कच्चे आलू डाल दें। कवर करके पकने दें जब तक कि अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। अब इसमें हम मेथी डालेंगे जिसको कि हमने वॉश करके सीव में रखा हुआ है। मेथी डालने के बाद सब्जी को कभी भी कवर नहीं करना है। कवर करने से मेथी कड़वी हो जाती है। अभी हम फ्लेम लो कर देंगे और इसे दो से तीन मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। दो से तीन मिनट हो गए हैं तो इसे अच्छे से मिक्स करते हैं और अब फ्लेम हम मीडियम करेंगे और इसे चलाते हुए रोस्ट करेंगे। मैं aloo methi ki sabji में हल्दी नहीं डालती, आपको अच्छी लगती है तो आप डाल सकते हैं। आलू मेथी की कड़वाहट को बैलेंस करता है और aloo methi का कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया लगता है। आप चाहें तो इस टाइम इस पर एक चम्मच देसी घी डाल दें और साथ के साथ रोस्ट करते रहें। इससे सब्जी का टेस्ट और बढ़ जाएगा। सब्जी अच्छे से रोस्ट हो गई है तो हम फ्लेम बंद कर देंगे। अब हम aloo methi को सर्व करते हैं। आ रहा है ना मुंह में पानी। aloo methi ki sabji बहुत टेस्टी बनी है। इस सब्जी के साथ प्लेन परांठा, चपाती, मिलेट परांठा बहुत अच्छे लगते हैं। ये देखिए मिलेट परांठा कितना सॉफ्ट बना है। अब आप भी aloo methi ki sabji बनाइए, खाइए और एंजॉय करिए। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you.